Hello, so welcome to Easy Prep. तो इस वाले वीडियो में हम जो uh, 2020 से लेके ख़ास कर कि आप ले सकते हो कि सितंबर से लेके 2022 का मई तक, ठीक है, जितने भी इंपॉर्टेंट आपका मिलिट्री एक्सरसाइज है तो उनको हम इस इस वाले वीडियो में एमसीक्यू के फॉर्मेट में कवर कर लेंगे, ठीक है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पे इजी प्रेप सर्च कर लेना या फिर डिस्क्रिप्शन में आप एक बार देख लेना, उसमें आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट तो ये आप आ, हमने ये इसको तीन पार्ट में कवर किया है। एक इंडियन नेवी वाला है, एक इंडियन आर्मी वाला है और तीसरा आपका इंडियन एयरफोर्स वाला है, ठीक है। तो फर्स्ट आपको ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है, तो ये है आपका R Hari Kumar. Chief of air force कौन है, ये है आपका वी आर चौधरी, ठीक है, वी आर चौधरी. और जो आर्मी वाला है, आर्मी का चीफ कौन है, आप कमेंट में बताना, मैं बाद में इसे इस वाले वीडियो में ही कवर कर दूंगा। इसमें और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि नेवी डे कब हम सेलिब्रेट करते हैं, हमने इसको तीन पार्ट में कवर किया है ना। तो नेवी डे आपका सेलिब्रेट करते हैं फोर्थ ऑफ दिसंबर में, एयरफोर्स डे आप सेलिब्रेट करते हैं एट्थ ऑफ अक्टूबर में, और आर्मी डे आप सिलेक्ट सेलिब्रेट करते हैं फिफ्टींथ जनवरी में। ये तीनों आपका बिल्कुल याद रहना चाहिए, ठीक है। Navy day fourth December, air force day आपका एट्थ अक्टूबर एंड आर्मी डे आपका फिफ्टींथ जनवरी। तो फर्स्ट क्वेश्चन तो यही बनता है, who is the present chief of Indian naval staff, यह है आपका आर हरि कुमार। अब मिलिट्री एक्सेस में आ जाते हैं तो नेवी वाले पहले है, ठीक है। तो इसमें आपको एडिशन भी याद रखना है, कौन सा कौन सा एडिशन आपको याद रखना है वो भी मैं बता दूंगा। तो twentieth edition of Varuna 2022 was held between India and which country, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका फ्रांस। India एंड फ्रांस के बीच में ट्वेंटीथ एडिशन ऑफ वरुणा हुआ था, ठीक है। इसका एडिशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको जानना इंपॉर्टेंट है। Ninth edition of S L I N E X exercise 2021 was held between India and which country, इसका आंसर हो जाएगा आपका श्रीलंका। अच्छा, जब भी आपको ऐसा दिखेगा ई एक्स दिखेगा, इसका फुल फॉर्म है आपका एक्सरसाइज, ठीक है। अगर आपका आप देखोगे कि कोई भी एक्सरसाइज है इसमें एम ई एक्स लिखा है, उसका मतलब होता है मेरी टाइम ई एक्स, ठीक है। मेरी टाइम से हम जो भी नेवी वाले एक्सरसाइज है उनको रिप्रेजेंट करते हैं। तो चलो next question, sea dragon 2022 was held between, help लिखा है sorry, held between Quad countries and which of the following. अच्छा, पहले तो ये आपको जानना जरूरी है कि क्वाड कंट्रीज कौन से कंट्रीज है, ठीक है। तो क्वाड कंट्रीज है आपका जापान, Australia, USA and obviously India, ठीक है। तो ये चारों आपका बनता है क्वाड। चार है, क्वाड में भी चार है, आप ऐसे याद रख सकते हो कि ये चार से क्वाड कंट्रीज बनते हैं। तो क्वाड कंट्रीज और किसके बीच में आपका सी ड्रैगन 2022 हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा both Canada and South, uh, South Korea, जो कि ऑप्शन 1, बोथ 1 एंड 2 हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी करेक्ट होगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैसेज एक्सरसाइज, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में पैसेज भी बोल सकते हैं, was held between India and which country? तो ये तो आपको मतलब मालूम हो सकता है, तो ये है आपका Russia. Next question, thirty seventh edition of corporate is done between India and which country? अब कॉर्पोरेट से आपका तीन कंट्रीज के बीच में कॉर्पोरेट होता है, ठीक है, मतलब तीन कंट्रीज का अलग-अलग एडिशन होता है। जैसे कि थर्टी सेकेंड एडिशन हुआ था, फोर्थ एडिशन हुआ था और तीसरा आपका थर्टी सेवेंथ एडिशन हुआ था। तो thirty seventh edition was held between India and Indonesia. Thirty second वाला एडिशन आपका हुआ था India and, uh, Thailand, and the fourth edition was held between India and Bangladesh, ठीक है। बहुत रिसेंट न्यूज है, फोर्थ वाला इंपॉर्टेंट है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। फिर से बता देता हूं, फोर्थ एडिशन हुआ था बांग्लादेश और India के बीच में। उसके बाद जो थर्टी सेकेंड वाला एडिशन था वो हुआ था आपका थाईलैंड एंड India के बीच में, और जो थर्टी सेवेंथ एडिशन हुआ था वो हुआ था आपका India एंड इंडोनेशिया के बीच में, ठीक है। चलो, अच्छा ये भी इंपॉर्टेंट है कि कॉर्पोरेट जो थर्टी सेवेंथ एडिशन हुआ था इसमें कौन सा इंडियन नेवल शिप, अ, पार्टिसिपेट किया था, तो ये I N S खंजर। आप ऐसे भी याद रख सकते हो, इंडोनेशिया और India के बीच में हुआ था ना ये वाला एक्सरसाइज, तो ये थर्टी सेवेंथ वाला था। अगर पूछा जाए कि कौन सा, अ, नेवल शिप में इसने, अ, पार्टिसिपेट किया था, खंजर, कैसे याद रख सकते हो, इंडोनेशिया को पार्ट कर दिया था, इंडोनेशिया का, अ, I N D बस हुआ था, I N D को, अ, खंजर ने सेपरेट कर दिया था, तो India इंडोनेशिया खंजर, ठीक है। चलो, दोस्ती वेरी इंपॉर्टेंट, ये वाला तो बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्ती is done between India and which country? तो अगर इसका आंसर आपको देखोगे तो नेबरिंग कंट्री से आप, अ, दोस्ती होता है, ठीक है ना, अ, नेबरिंग कंट्री से India का दोस्ती होता है। अब हाँ ये तो सही है कि कुछ कुछ कंट्रीज है जिसके भी, अ, जिसमें, अ, राइवलरी है, जैसे कि चाइना और ब-, पाकिस्तान, तो ये तो हो नहीं सकता। तो इसमें कौन सा हो जाएगा आपका मालदीव्स एंड श्रीलंका, मतलब कि बोथ ऑप्शन 1 एंड 2, ठीक है। दोस्ती India, India, Maldives and Sri Lanka.
SITMEX, SITMEX is done between India, Thailand and which country. आप अगर इसमें ध्यान से देखोगे तो एस आई टी मैंने पहले ही बोला था, अगर एम ई एक्स दिखेगा वो मतलब है मैरीटाइम एक्सरसाइज। तो मतलब सिट कौन सा कंट्री में, देखो India आई से हो चुका है, थाईलैंड आपका टी से बन चुका है, एंड which country, तो और कौन सा कंट्री है जिसके, जिसके इनिशियल में एस है, तो वो हो जाएगा आपका श्रीलंका। ठीक है, ऑप्शन वन श्रीलंका। चलो अब ये वाला क्वेश्चन तो रिपीट हो गया कि thirty second edition of Corpat was done between India and which country in Andaman Sea. ठीक है, अंडमान सी में हुआ था थर्टी सेकेंड एडिशन, थोड़ी देर पहले ही बताया था, तो इसका आंसर है थाईलैंड। फिर से रिपीट करो कि थर्टी सेवेंथ एडिशन हुआ था आपका इंडोनेशिया और India के बीच में, फोर्थ एडिशन हुआ था India एंड बांग्लादेश के बीच में। एक्सरसाइज मालाबार 2021 मतलब 2021 was held between in, between which countries. अब ये आपका अगर देखोगे तो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जैसे कि ब्रिक्स, क्वाड एंड नेटो, तो इसका आंसर बनेगा आपका क्वाड कंट्रीज। क्वाड कंट्रीज कौन सा कंट्रीज से बनता है बताना, कमेंट में बताना, हमने अभी किया था इसका आंसर। जीमेक्स 2021 फिफ्थ एडिशन, जो भी रिसेंट एडिशन होता है वन से लेकर थर्ड तक, ये तो आपका इंपॉर्टेंट होता ही होता है, और कुछ एक्सरसाइज होते हैं जो बहुत टाइम से चल रहा है वो भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो जीमेक्स जो है ये किसके किसके बीच में हुआ था, आप फिर से देखोगे तो एम ई एक्स से मैरीटाइम एक्सरसाइज, जे आई से, एक तो आई से आपका India बन चुका है, तो जे कौन सा हो जाएगा, जापान हो जाएगा आपका आंसर। चलो thirty second AD sorry third edition of Samudra Shakti 2021, फिर से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Samudra Shakti 2021 was held between India and which country, तो ये आपका हो जाएगा इंडोनेशिया। अगर आप देखोगे तो समुद्र शक्ति या फिर गरुड़ शक्ति, ठीक है, गरुड़ा भी बोलते हैं, गरुड़ शक्ति, ये दोनों के दोनों जो एक्सरसाइज होते हैं ये India एंड इंडोनेशिया के बीच में होते हैं। इसका एडिशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये तो हमें ऑप्शन देखने की भी जरूरत नहीं है कि fourth edition of Aussie index, Aussie index बस ये तो आपका हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया के बीच में, ऑस्ट्रेलिया एंड India के बीच में हुआ था। इसका एडिशन आपका इंपॉर्टेंट नहीं है कि ट्वेंटी एट्थ, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये वाला है कि Simbex, Simbex was held between India and which country. तो अगर देखोगे एमबीएक्स से होता है क्या, मैरीटाइम बायलैटरल एक्सरसाइज, ठीक है, तो एस आई, एस आई में से आई से India बन चुका है, एस से कौन सा बन बन जाएगा, ऐसे बनेगा आपका singapore. तो twenty eighth edition of Simbex was held between India and which country, तो इसका आंसर बनेगा आपका singapore.
अल मोहद अल हिंदी ये एक्सरसाइज, अ, कितने, अ, कौन सा कंट्री के बीच में हुआ था, India और, तो इसका अगर आंसर पूछोगे तो ये आपका हो जाएगा आपका सऊदी अरबिया, ठीक है। रिसेंट न्यूज़ है, अभी यूएन से, अ, दो कंट्रीज को ग्रे लिस्ट पे दिया है, ठीक है, ग्रे लिस्ट में, अ, इंक्लूड किया गया है। कौन से दो कंट्रीज में इंक्लूड किया गया है, इन ऑप्शंस में से आपको बताना है, कमेंट में आपको बताना, बताना है। फिर से repetition, fourth edition of Corpat was recently held between India and which country, तो इसका आंसर बताना बांग्लादेश। थर्ड एडिशन, इसका एडिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बहुत रिसेंट, अ, रिसेंटली हुआ था। आपका एग्जाम की, अ, अगर डेट देखोगे तो इसके हिसाब से ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि third edition of Bongo Sagar bilateral exercise was recently held between India and which country. तो आपका बोंगो सागर आपको देख के ही मालूम पड़ता है, बोंगो बांग्ला से आप लिंक कर सकते हो, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बांग्लादेश। अच्छा, यहाँ पर जितने भी अभी तक के जितने भी एक्सरसाइज हुए हैं, ठीक है, नेवी नेवल का जो भी एक्सरसाइज हुआ है इसका स्क्रीनशॉट आप ले लेना या फिर मैं पीडीएफ दे दूंगा, वहां से आप देख सकते हो कौन सा कौन सा एक्सरसाइज यहाँ पर है, किन किन कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया India के अलावा, ये भी यहाँ पर लिखा है, और कौन से कौन से शिप्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया India से, वो भी आपका यहाँ पर लिखा है, ठीक है, वेन्यू एडिशन। तो, अ, आपको ये याद रखना है, ठीक है। चलो अब आते हैं, अ, आर्मी वाले जो एक्सेस हुए थे, ठीक है। तो आर्मी वाले एक्सेस में पहले तो ये आपका, अ, जानना जरूरी है कि who is the present chief of army staff, तो ये कौन है, जनरल मनोज पांडे, ठीक है। तो अगर पूछा जाए कि जनरल, जनरल मनोज पांडे जो है वो किनको रिप्लेस किए हैं, तो वो है एम एम नारावने, ठीक है। चलो नाइन्थ एडिशन, फिर से बहुत इंपॉर्टेंट एडिशन, बहुत आपका इंपॉर्टेंट है ये। Ninth edition of Lamitiye 2022 was held between India and which country, बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से बता रहा हूँ, डबल स्टार है ये, तो ये है आपका, अ, Seychelles. Third edition of Dustlik was held between India and which country, ये भी आपका एडिशन भी इंपॉर्टेंट है, कौन सा कंट्री के साथ हुआ था ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो डस्टलिक हुआ था आपका उज्बेकिस्तान के साथ। Third edition of Dharma Guardian, ठीक है, Dharma Guardian was held between India and which country in Karnataka Belagavi, तो इसका आंसर बनेगा आपका जापान, ठीक है। आप ऐसे याद रख सकते हो कि जापान में जो है वो, वो रिलीजियस को बहुत ऊपर मानते हैं, ठीक है, तो ऐसे याद रख सकते हो कि जापान धर्मा India.
Eleventh edition of Ecoverin was held between India and which country? तो अगर देखोगे इकोवेरिन इसका मतलब है फ्रेंड या फिर दोस्त आप बोल सकते हो, ठीक है। तो eleventh edition of Ecoverin Verin was held between India and France. अगर ऑप्शंस में भी आप देखोगे India से सबसे अच्छा बनता किसका है, फ्रांस के साथ बनता है। इकोवेरिन फ्रांस मीनिंग दोस्ती या फिर friendship. Sixth edition of Shakti 2021 किसके साथ हुआ था? तो इसका आंसर बनेगा France. Next question, sixth edition of Ajeya Warrior was held between India and which country at Uttarakhand, Uttarakhand Chaubatia. तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अजय वॉरियर, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, आपका यूके। ऐसे याद रख सकते हो कि पहले जो था यूके अजय था, कोई भी युद्ध जो है, होता था उसमें नहीं हारता था, तो ऐसे आप याद रख सकते हो कि यूके से अजय, ठीक है। अब सेवेंटीथ एडिशन ऑफ युद्ध युद्ध अभ्यास 2021 was held between India and which country in Bikaner Rajasthan. आपका इसमें प्लेस जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना ही रखना है, ठीक है। तो ये हुआ था आपका यूएसए और India के बीच में, कहाँ पर? Bikaner Rajasthan. First edition of, इसका एडिशन भी आपको याद रखना है, first edition of Konkan, Konkan Shakti was held between India and which country? तो ये है आपका यूके। तो यूके के साथ कौन सा कौन सा एक्सरसाइज हुआ था? कोंकण शक्ति हुआ था, और कौन सा हुआ था बताना, जल्दी से बताना। तो ये हुआ था आपका अजय वॉरियर, ठीक है। चलो एट्थ एडिशन ऑफ मित्र शक्ति, ठीक है, MitraShakti was held between India and which country? तो ये अगर देखोगे आंसर, India का मित्र कौन है? श्रीलंका है India का मित्र। तो मित्र शक्ति हुआ था आपका India एंड श्रीलंका के बीच में। Fifteenth edition of Surya Kiran was held between India and which country? अगर India और आ, कौन सा कंट्री में आ, ये सूर्य किरण हुआ था, तो अगर ऑप्शंस में फिर से देखोगे कौन सा कंट्री में सबसे ज़्यादा पहले सूर्य उठता है, तो यह है आपका नेपाल में, ठीक है। चलो ये सारे निमोनिक्स है, आप इस निमोनिक्स से भी याद रख सकते हो या फिर आप जैसे भी चाहो याद रख सकते हो। Fifth edition of Kazi Hind, edition आपका याद रखना है, काजी हिंद, इंद, काजी मतलब कजाकिस्तान, ठीक है, काजी हिंद हुआ था कजाकिस्तान और India के बीच में। अब जो भी एयर, जो भी आर्मी की एक्सरसाइज है वो कंप्लीट हो चुका है, तो अभी हमें पढ़ना है कि एयरफोर्स वाले, हमने पहले ही बोला था who is the current chief of Indian air force, तो ये है आपका वी आर चौधरी। अब ये वाले हैं आपका एयरफोर्स वाले एक्सरसाइजेस, ठीक है। तो sixth edition of Eastern Bridge six, Eastern Bridge six was held between India and which country? तो अगर इसका आंसर आप देखोगे तो ये है आपका ओमान और India के बीच में, ईस्टर्न ब्रिज ओमान के बीच में।
Desert Warrior, Desert Warrior was held between India and which country? तो यह है आपका इजिप्ट के साथ में, इजिप्ट और India के बीच में हुआ था डेजर्ट वॉरियर। अब डेजर्ट नाइट, हमें कंफ्यूज नहीं होना है, डेजर्ट वॉरियर और डेजर्ट नाइट में हमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो Desert Knight was held between India and which country, बताना इसका आंसर, जल्दी से बताना। तो यह है आपका India एंड फ्रांस के बीच में। अब VajraPrahar 2021 was held between India and which country? VajraPrahar ये हुआ था India एंड यूएसए के बीच में, ठीक है, यूएसए के बीच में, India और यूएसए के बीच में हुआ था वज्र प्रहार। अब कुछ वन लाइनर्स पढ़ लेते हैं, ठीक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो वही वाले हैं, लेकिन यहाँ पर भी जो भी, अ, एक्सरसाइज है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट वाले हैं। ये जो भी एक्सरसाइज हुआ था ये India के, अ, नेवल या फिर आर्मी या फिर बोल सकते हो कोस्टल खुद में ही हुआ था, ठीक है, खुद में ये मिलिट्री प्रैक्टिसेस हुआ था। तो एमफेक्स twenty, uh, twenty one was held between Indian Army, Indian Navy and Indian Air Force. Tropex 21 was held between Indian Navy, Army, Coastal Guard and Indian Air Force. Exercise Suraksha Kavach, ये आपका इंपॉर्टेंट है। Exercise Suraksha Kavach was held between India Army, Indian Army and Maharashtra Police. Milan 2022 was held in Visakhapatnam और ये है, ये आपका नेवल एक्सरसाइज था, ठीक है। ऑलमोस्ट 40 कंट्रीज में ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। इस वाले वीडियो इतने तक ही था। आपको, अ, जो भी मिलिट्री एक्सरसाइज है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, एक तो आपके एग्जाम में डेफिनेटली आने वाला है, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना। Thank you for watching the video, thank you.